प्रुधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल के रोहतांग में सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग अटल टरनल का उद्खाटन कर दिया है इस मौके पर प्रुधान मोदी के साथ रक्षा मंत्री राजनात सिंग, सीम ज्वैराम ठाकुर और साथी सेना प्रमुख नर्वने सहित कई अधिकारी मौजूद रहे साथ या पोई बता दें कि अटल टरनल का निर्मान अत्यधुनिक तकनीक की मदद से पीर पंजाल की पहाडियों मिक्या गया है ये समुद्र तर्ट से 10,000 फीट की उचाई पर स्थित है और अटल टरनल के बंजाने से मनाली और लेह के बीच की दूरी भी 46 किलोमिटर कम हो गई है साथ ही दोनों स्थानों के बीच सफर में लगने वाले समय में 4-5 घंटे की भी कमी आएगी अटल टरनल का आकार घोडे की नाल जैसा है इसका दक्षिनी किनारा मनाली से 25 किलोमिटर की दूरी पर समुद्र तल से 3060 मिटर की उचाई पर स्थित है जबकि उत्तरी किनारा लाहौल घाटी में तेलिंग और सिसु गाम के नज़दीक समुद्र तल से 3071 मिटर की उचाई पर सित हैं 10.5 मिटर चौड़ी इस सुरंग में फायर प्रूफ अपात काली निकास दुआर बना हुआ है अटल टरनल में सुरक्षा के परयापत इंतजाम हुए हैं और हर 150 मिटर की दूरी पर टेलिफून की ववस्था यहां पर है ताकि अपात स्थिति में संपर्क साथ ही हर 60 मिटर की दूरी पर अगनी श्यमा नियंतर रखे गए हैं 250 मिटर की दूरी पर सिसी टीवी की ववस्था है और इसके साथ ही वायू की गुणवत्ता जाचने के लिए हर एक किलो मिटर पर मशीन लगी हुई है गौरतलब ये भी है कि रोहतांग गर्रे के नीचे इसको बनाने का फैसला 3 जून 2000 को लिया गया था और इसके आधार शीला 26 मई 2002 को रखी गई थी और आज इसका उद्खाचन प्रधान मंत्री के हातों हो गया है